हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं क्या है। Show that the relation R in the set 1, 2, 3, एक सेट के हमें एलिमेंट्स दे रखे हैं और रिलेशन हमें यहाँ पे दे रखा है 1, 2, 2, 1 is symmetric but neither reflexive nor transitive. हमें इसको सिमेट्रिक प्रूव करना है और रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव ये है ही नहीं, तो ये हम कैसे प्रूव करेंगे चलिए देखते हैं। ध्यान से देखो बच्चों, हमें यहाँ पे रिलेशन के अंदर एलिमेंट्स दे दिए ऑलरेडी। पहले क्या होता था, हमें यहाँ पे सेट बिल्डर फॉर्म गिवन होती थी, उससे रोस्टर फॉर्म गिवन होती थी, उसको हम सेट बिल्डर में कन्वर्ट करते थे। अब यहाँ पे ऑलरेडी हमें क्या दे दिया, यहाँ पे हमें ये रोस्टर फॉर्म में बना के दिया हुआ है। पहले हमें सेट बिल्डर फॉर्म मिलती थी, उसको हम रोस्टर में कन्वर्ट करते थे। अब यहाँ पे ऑलरेडी हमें किसमें दे रखा है, रोस्टर फॉर्म में। अब यहाँ पे देखो हमें जो पेयर दे रखे हैं वो क्या है, वन कोमा टू और टू कोमा वन। कोई ऐसा रिलेशन है जिससे बस ये दो पेयर बन रहे हैं हमारे रिलेशन के अंदर एलिमेंट्स। अब इसको हमें देखना है कि ये रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव नहीं होना चाहिए, सिमेट्रिक हो सकता है। तो देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले फर्स्ट पार्ट रिफ्लेक्सिव के लिए हमें क्या होना, होना चाहिए, 1 1 2 2 3 3, ऐसा पेयर तो यहां पे प्रेजेंट ही नहीं है, नॉट बिलोंग्स टू रिलेशन है, so this is not reflexive, not reflexive, बस ये लिखना है, है ना इजी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सेकंड चलते हैं। अब हमें क्या करना है, यहां पे सिमेट्रिक देखना है। सिमेट्रिक में कंडीशन क्या होती है, ए बी बिलोंग्स टू अगर आर है तो B A belongs to R होगा। तो देख लेते हैं भाई, यहां पे वन कोमा टू ये हमारा रिलेशन के अंदर प्रेजेंट है, तो इसका उल्टा टू कोमा वन भी हमारा रिलेशन में प्रेजेंट है, सो दिस इज सिमेट्रिक। तो इस रिलेशन को हम सिमेट्रिक रिलेशन कह सकते हैं। क्लियर हो गया। थर्ड पार्ट पे चलते हैं। थर्ड पार्ट के अंदर क्या होता है, ए कोमा बी अगर बिलोंग्स टू आर है और B comma C belongs to R है, तो हमारा ए कोमा सी भी क्या होना चाहिए, बिलोंग्स टू आर होना चाहिए। क्या ये कंडीशन यहां सेटिस्फाई होगी, देखते हैं। वन कोमा टू हमारे पास तो दो ही पेयर हैं, one comma two belongs to R है और टू कोमा वन जो है हमारा वो भी बिलोंग्स टू आर है। तो वन कोमा वन, देखो ए और सी लिया था ना हमने, तो यहां से ए की वैल्यू 1 है, सी की वैल्यू 1 है, तो A comma C one comma one not belongs to R, क्योंकि 1 1 तो यहां पे प्रेजेंट ही नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, not transitive, not transitive relation. बस यही चीज तो प्रूव करनी थी हमें, सिमेट्रिक बताना था, सिमेट्रिक ये है, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव नहीं है। इस तरीके से क्वेश्चन करेंगे। कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे जरूर पूछें, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.